भाई लोग टीकेएल keyboard की बात हो गई, फुल साइज keyboard की बात हो गई, 60 65% हर तरह के अलग अलग कैटेगरी, वायर्ड वायरलेस। आज का जो वीडियो है एक सिंगल वीडियो रखते हैं जिसमें मैं इरिलेवेंट ऑफ क्या शेप है क्या साइज है इन सबको नजरअंदाज करते हुए best keyboard बताऊंगा अंडर 3000, 2000 से 3000 के बीच में ही अच्छे वाले mechanical keyboard जो शुरुआती keyboard होते हैं वो शुरू होते हैं, उनकी आज बात करेंगे। सेल चालू है दोस्तों और यही टाइम है इस वीडियो को डालने का। लेकिन दोस्तों इससे पहले कि हम आगे बढ़े, नीचे जो भरोसे वाला बटन है, नीचे जो सब्सक्राइब वाला बटन है उसे दबाओ, नोटिफिकेशन को ऑल पे करो, क्योंकि यही वो ताकत है दोस्तों जो हमें इस तरीके के न्यूट्रल अनबायस्ड रिव्यू बनाने में मदद करती है। और साथ ही दोस्तों अगर आप जो है इस चैनल को इसी तरीके से न्यूट्रल अनबायस्ड बनाए रखने के लिए अपना योगदान करना चाहते हो तो वो भी अब आप डायरेक्टली कर सकते हो। कैसे करोगे? अगर आप कोई प्रोडक्ट लेने का सोच रहे हो तो हमें वो प्रोडक्ट के बारे में बताओ, हम उसको दिलाने में आपकी मॉनिटरी तरीके से जरा सी मदद करेंगे और उसके एवज में आप हमें रिव्यू करने देना, हम उसे रिव्यू करेंगे। रिव्यू करने के बाद 2 से 3 दिन में आपको वो प्रोडक्ट लौटाएंगे with a surprise gift. That's being said, चलिए आज बात करते हैं 2000 से 3000 के बीच में आने वाले बढ़िया मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड्स की बात, टीबीएच यानी कि TECH BOX HINDI के साथ। पहला keyboard है पोर्ट्रॉनिक्स की तरफ से आता है, K2 और K1 नाम से इन्होंने रिलीज किया है। K1 जो है ब्लू स्विच के साथ आता है, K2 जो है रेड स्विच के साथ आता है। K2 की बात करते हैं, K1 अगर आपको ब्लू स्विच लेना है तो उसके हिसाब से आप समझ लेना, सारी चीजें सेम ही है, बस स्विच में जो है डिफरेंस देखने को मिलेगा। वेट जो है अच्छे खासे वेट के साथ आता है, 803 ग्राम टू बी प्रिसाइज यहाँ पे आपको इसका वेट देखने को मिलता है। अच्छे बिल्ड क्वालिटी के साथ आता है, बढ़िया दिखता है, अलग अलग कलर से यहाँ पे यूज किए गए हैं। एबीएस प्लास्टिक का कंस्ट्रक्शन है और साथ ही 1.5 मीटर का मोटा वाला केबल आता है पीवीसी वाला। साथ ही अगर बात करें की कैप्स की तो बढ़िया की कैप्स है, double injection moulded ABS plastic के की कैप आपको देखने को मिलेगा। पास थ्रू लाइटिंग भी देखने को मिलेगी, लाइट की इंटेंसिटी, विविडिटी, सैचुरेशन, ब्राइटनेस वगैरह सारी चीजें बहुत तगड़ी हैं। और यहाँ पे अगर स्विच की बात कर ले, चाहे ब्लू की बात करो चाहे रेड की बात करो, जिक्सियन के स्विच हमेशा पोर्ट्रॉनिक्स यूज करता है और ये स्विच जो है काफी अच्छे हैं, ओटेमो के इक्विवेलेंट आप कह सकते हो। और साथ ही अगर फंक्शनैलिटी की बात करें, सारे गेमिंग फीचर्स यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। विंडोज लॉक बटन हो, मल्टीमीडिया हॉटकीज का सपोर्ट हो, फुल की एंटी घोस्टिंग हो या फिर एन की रोल ओवर हो, ये सारी चीजें मिलेगा। आरजीबी नहीं है दोस्तों, 20 लाइटिंग इफेक्ट मिलेगा रेनबो लाइटिंग के ऊपर, जो कि काफी कूल लगते हैं। इसके अलावा दोस्तों एक और नया रिलीज है, ये आता है evofox katana x नाम से दोस्तों। अब जिनका डेस्क सेटअप जो है Portronics k2 k1 को रखने के लिए सुइटेबल नहीं है, यानी कि बहुत बड़ा नहीं है, उनके लिए ये बेटर ऑप्शन है। अगर आप एडिटिंग वगैरह करना चाहते हो तो भी ये आपके लिए बेटर होगा, क्योंकि इस keyboard में आपको एक डायल नॉब भी देखने को मिलेगा। और साथ ही ये जो keyboard है ये कॉम्पैक्ट साइज में फुल keyboard का जो है आपको मजे देगा, क्योंकि 1800 कॉम्पैक्ट साइज कह लो या फिर 96% कह लो, ये इसका लेआउट होने वाला है। और अगर बात करें इसके केबल की, 1.5 मीटर का केबल आपको ब्रेडेड वाला यहाँ पे देखने को मिलेगा। और यहाँ पर भी आपको जो है एबीएस प्लास्टिक का कंस्ट्रक्शन देखने को मिलेगा, डबल इंजेक्शन मोल्डेड वाला की कैप के साथ, जो कि पास थ्रू लाइटिंग को अच्छे से प्रोवाइड करता है। अच्छी बात यह है दोस्तों, इस keyboard के साथ आपको ओटेमो के ब्लू स्विच मिलते हैं। तो आपके अगर एकेडमिक्स के काम है या फिर कॉलेज वगैरह का काम है या फिर अगर आप मल्टीमीडिया कंजम्पशन आपका ज्यादा है गेमिंग के साथ, तो ये keyboard आपके लिए अच्छा होगा, क्योंकि इसमें आपको डायल नॉब पे जो है काफी सारे फीचर मिल जाता है। और अगर बात करें गेमिंग फीचर्स की, सारे फीचर्स इसमें कंप्लीट है। आपको Windows lock button, multimedia hotkeys का सपोर्ट, पूरा keyboard लॉक करने की सहूलियत, साथ ही वन थाउजेंड हर्ट्ज की पोलिंग रेट, ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेगा विथ थर्टीन बैकलाइट मोड। ये सारे एनिमेशन आपको देखने को मिलेगा रेनबो लाइटिंग के ऊपर, यानी कि यहाँ पर भी आपको जो है आरजीबी पर की आरजीबी देखने को नहीं मिलेगा। रेनबो लाइटिंग के ऊपर बढ़िया एनिमेशन, बढ़िया लाइटिंग की इंटेंसिटी वगैरह आपको देखने को मिल जाएगी। अच्छा, इसी समर सेल में अगर आपका बजट दो हज़ार है और आपको लंबा बड़ा keyboard नहीं चाहिए, आपको छोटे साइज में कोई keyboard की तलाश है जो कि छोटे डेस्क सेटअप के अंदर आराम से आ जाए, इस प्राइस सेगमेंट के अंदर एक और ऑप्शन है कॉस्मिक का सीबीजी के 18। अब ये वाला जो वर्जन है ये दो हज़ार तेईस का वर्जन है। दो हज़ार तेईस में इसमें अपग्रेड होकर क्या क्या चीजें शामिल हुई है, सबसे पहले तो स्वैपेबिलिटी शामिल हुई है और सेकेंडली इसकी बिल्ड क्वालिटी जैसी पहले आती थी वही रखी गई है, बहुत सुप्रीम बिल्ड क्वालिटी के साथ आता है। और साथ ही यहाँ पे आपको जो है टोटल मेटल बेस प्लेट के साथ आता है, टैंक लाइक बिल्ड क्वालिटी के साथ आता है। की कैप जो है वो सारे आपको double injection moulded ABS plastic के ही देखने को मिलेगा। एक और अच्छी बात है इस keyboard के साथ जो कि फुल साइज keyboard में आपको देखने को नहीं मिल रही थी, वो ये है कि इस keyboard में आपको आरजीबी नहीं बल्कि पर की आरजीबी लाइटिंग देखने को मिलेगा। और साथ ही अगर गेमिंग फीचर्स की बात करें तो विंडोज लॉक बटन हो गया, मल्टीमीडिया हॉटकीज का सपोर्ट हो गया, एन की रोल ओवर हो गया, वन थाउजेंड हर्ट्ज की पोलिंग रेट हो गई, एंटी घोस्टिंग वगैरह, ये सारी चीजें पूरा इस keyboard में दे दिया गया है, किसी चीज की कोई कमी नहीं है। एडेड आपको ये मिलेगा कि यहाँ पे आपको ग्यारह लाइटिंग मोड एक्स्ट्रा देखने को मिलेगा और सॉफ्टवेयर सपोर्ट भी देखने को मिलेगा। जी हाँ, अब क्या प्राइस है, सेल के टाइम ये दो हज़ार के आसपास रहने वाला है और यहाँ पर आपको ये keyboard जो है सबसे ज्यादा जल्दी आउट ऑफ स्टॉक भी जाने वाला है। दोनों तरह के लिंक जो है, चाहे वो Amazon का हो चाहे वो Official Website का हो, मैं नीचे दे दूंगा। जल्दी करना क्योंकि ये बहुत जल्दी आउट ऑफ स्टॉक जाएगा। और इसके बारे में ज्यादा जानकारी लेने के लिए आपको डेडिकेटेड वीडियो देख लेना है। तो चलते हैं अगले keyboard की तरफ। अगर आपको यही keyboard व्हाइट कलर में चाहिए तो वो ऑप्शन भी मैं आपको बता देता हूं। वो ऑप्शन है सीबीजी के थर्टी सेवन, कॉस्मिक का ही आता है। प्राइस क्या रहने वाला है, पच्चीस सौ सत्ताईस सौ के बीच में कुछ आपको ये जो keyboard है आपको मिलने वाला है। एक और keyboard है जो आपको जरूर इस सेल में चेकआउट करना चाहिए, वो है रेड ड्रैगन का के फाइव फाइव टू रेनबो। अब ये keyboard क्यों आपको देखना चाहिए, सबसे पहले बिल्ड क्वालिटी आपको कॉस्मिक फायरफ्लाई सीरीज के जो keyboard है उसी के बराबर देखने को मिलेगा, इनफैक्ट उन्नीस बीस बेटर ही देखने को मिलेगा। और सबसे बड़ा यूएसपी इस keyboard का ये है कि यहाँ पर आपको जो मॉडिंग है वो बहुत अच्छा होगा, यहाँ पे आपको जो स्विच मिल रहे हैं वो भी बहुत अच्छे होंगे। ऐसा क्यों, सबसे पहले ये रेड ड्रैगन का keyboard है, तो रेड ड्रैगन का keyboard है तो यहाँ पे आपको रेड ड्रैगन के स्विच मिल रहे हैं, काफी लंबा चलते हैं, बहुत ही प्रीमियम स्विचेस होते हैं। यहाँ पर आपको जो है मेटल बेस प्लेट वगैरह देखने को मिलता है, टैंक लाइक बिल्ड क्वालिटी देखने को मिलता है और साथ ही यहाँ पर भी आपको एबीएस कंस्ट्रक्शन भी देखने को मिलेगा, डबल इंजेक्शन मोल्डेड वाले की कैप्स भी देखने को मिलेगा। बाकी अगर बात करें इसके गेमिंग फीचर्स की, वो सारी चीजें अगेन बार बार बोल के आपको बोर नहीं करूंगा, सारे गेमिंग फीचर्स इसके अंदर भी है। और अगर बात करें लाइटिंग मोड्स की, नो लाइटिंग मोड यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, लेकिन ये जो keyboard है ये रेनबो में आता है, तो यहाँ पर आपको जो है बढ़िया कलर की इंटेंसिटी, बढ़िया विविडिटी, बढ़िया सैचुरेशन वगैरह देखने को मिलेगा, लेकिन रेनबो लाइट्स के ऊपर। अब ये वाला जो keyboard है दोस्तों रेड ड्रैगन का के फाइव फाइव रेनबो ये भी बहुत जल्दी आउट ऑफ स्टॉक होने वाला है। 2500 के आसपास आपको इस सेल में देखने को मिलेगा, 2500, 2600, 2700 इसी के बीच में रहने वाला है। लेकिन इस हिसाब से अगर देखा जाए तो अगेन इसका स्विच सिस्टम, इसकी मॉडिंग कैपेबिलिटी और इसका बिल्ड क्वालिटी, ये तीनों मिलकर इस keyboard को one of the best keyboard बना देते हैं। जो भी keyboard का जानकार रहेगा वो सबसे पहले इसी keyboard पे नजर रखेगा। एक ऑप्शन और भी है, वो है redragon k617 fizz। अब ये जो है 60% के लेआउट में आता है तो बिल्कुल ही कॉम्पैक्ट साइज हो जाता है। गेमर्स बिल्कुल इसे देख सकते हैं। रेड ड्रैगन का वो फाइनेस्ट वाला स्विच जो है आपको इसमें भी लगा हुआ मिलेगा और साथ ही जो है यहाँ पर आपको जो केबल मिल रहा है वो एल शेप 1.5 मीटर का देखने को मिल रहा है। यहाँ पे आपको डुअल कलर भी देखने को मिल रहा है। सारी चीजें आपको एबीएस कंस्ट्रक्शन के ऊपर देखने को मिलेगा और ये सारे जो की कैप्स आप देख रहे हो, ये की कैप्स भी जो है आपको डबल इंजेक्शन मोल्डेड ही देखने को मिलेगा। पास थ्रू लाइटिंग वगैरह के साथ आता है, गेमिंग फीचर्स सारे इंक्लूड कर दिया गया है। और साथ ही अगर लाइटिंग मोड की बात करें तो 22 लाइटिंग मोड आपको देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे आपको आरजीबी की रंगीनियां भी देखने को मिलेगी और साथ ही सॉफ्टवेयर सपोर्ट भी देखने को मिलेगा। अब सॉफ्टवेयर सपोर्ट में भी सारी चीजें सेम होती हैं, प्रोफाइल बना लोगे, मैक्रो बना लोगे, कस्टमाइजेशन वगैरह सारी चीजें जितनी भी है यहाँ पे आप कर लोगे। प्राइस क्या रहने वाला है इस keyboard का? 2500 से 2700 2800 के बीच में। लेकिन हाँ, इसका एक बढ़िया वाला वेरिएंट आता है ट्रांसपेरेंट वाला एसी नाम से। जैसे इसका नाम redragon k617 fizz है, उसी तरीके से उसका नाम जो है redragon k617 se नाम से आता है। अब वो वाला जो है ट्रांसपेरेंट लुक में बड़ा ही मस्त है। फीचर सारे यही मिलेंगे। अगर आप 3000 तक जा ही रहे हो तो आपको मैं बोलूंगा एसी वाला वर्जन आप उठा लो अगर अवेलेबल रहता है तो, क्योंकि ये बहुत जल्दी आउट ऑफ स्टॉक जाने वाला है। अगला दोस्तों keyboard जो है वो आता है पोर्ट्रॉनिक्स की तरफ से, जिसकी बात मैं थोड़ी देर पहले कर रहा था, hydra 10। अब ये जो है बहुत समय जो है ये आउट ऑफ स्टॉक रहता है, बहुत समय स्टॉक में रहता है। जनरली प्राइस 2000 से 3000 के बीच में रहता है, लेकिन इसका मेरी नजरों में वैल्यू बहुत ज्यादा है। इसकी साउंड की बात ही कुछ अलग है, 65% के लेआउट के ऊपर आता है और साथ ही यहाँ पे आपको ट्रू एक wirelesskeyboard देखने को मिलेगा। अब ये जो wirelesskeyboard है 2.4 गीगाहर्ट्ज के ऊपर काम करता है और साथ ही इसका डोंगल जो है इसी के साथ आपको देखने को मिलेगा। मेटल बेस प्लेट और बढ़िया PBT like quality of key caps आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। हालांकि पीबीटी है नहीं, एबीएस ही लगा हुआ है, लेकिन इसका साउंड जो है पीबीटी जैसा करता है, क्योंकि एबीएस प्लास्टिक का जो कंस्ट्रक्शन है वो बहुत ही डेंसियर प्लास्टिक है और बहुत अच्छे लेवल का जो प्लास्टिक है वो यहाँ पे यूज किया गया है। स्विच जो है वही जिक्सन वाला मिलेगा जो K2 K1 में मैंने बात किया था। पास थ्रू लाइटिंग के साथ आता है। सारे गेमिंग फीचर्स इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। गेमिंग फीचर्स के साथ जो एक्स्ट्रा चीज आपको मिलेगा वो है ब्लूटूथ कनेक्टिविटी। तीन डिवाइस के साथ एक साथ ये keyboard कनेक्ट हो जाता है। 2.4 गीगाहर्ट्ज के डोंगल के साथ भी कनेक्ट हो जाता है और वायर्ड पे तो कनेक्ट होता ही है। 1000 एमएच की बैटरी के साथ आती है, लंबी चल जाती है और साथ ही यहाँ पे 20 लाइटिंग मोड देखने को मिलेगा आरजीबी की रंगीनियों के साथ। फाइनली दोस्तों आज के एपिसोड का फाइनल जो keyboard है वो है जेब्रोनिक्स की तरफ से आता है नाइट्रो प्रो। भाई साहब क्या ही keyboard है दोस्तों। मेरी तरफ से अगर ये keyboard अभी अवेलेबल होता है तो सारी चीजें छोड़ के इसको पहले उठा लेना अगर आपको फुल साइज वाले keyboard की नीड है तो। 2499 हमने लास्ट प्राइस इसका देखा था, अभी इसका प्राइस जो है थोड़ा सा कम होना चाहिए। कॉम्पैक्ट साइज में फुल keyboard का मजा ये दिलाएगी, क्योंकि 1800 कॉम्पैक्ट में जो है ये आता है। और अगर बात करें केबल की तो देखो यहाँ पर जो है आपको 1.8 मीटर का एक्स्ट्रा लेंथ के साथ जो है केबल देखने को मिलेगा और एबीएस कंस्ट्रक्शन के साथ यहाँ पे जो है आपको keyboard देखने को मिलता है। पास थ्रू लाइटिंग वगैरह के साथ आता है, रेड ओटेमो स्विच के साथ आता है जो कि स्वैपेबल है, थ्री पिन के साथ आता है। और मॉडिंग के नाम पे इस पे आपको कुछ नहीं करना है। क्यों नहीं करना है? क्योंकि इस keyboard में आपको फैक्ट्री से ही मॉड करके keyboard मिल रहा है। क्या मॉडिंग वगैरह देखने को मिलेगा? इसके अंदर आपको एकूस्टिक फोम देखने को मिलेगा, साउंड बहुत ही थौकियर आता है। गेमिंग फीचर्स दोस्तों सारे के सारे यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। 19 लाइटिंग मोड के साथ आता है, 6 गेमिंग मोड्स के साथ आता है। मैक्रो वगैरह बना लोगे, बैकलिट को टॉगल यहाँ पे कर लोगे। बढ़िया keyboard है। सारे के सारे जितने भी आज मैंने keyboard बताया सारे के सारे सोना है। कुछ भी उठाओगे आपको अच्छा ही लगेगा, आपको पसंद ही आएगा। बेकार वाले कोई keyboard की मैंने बात ही नहीं किया आज। और अगर आज का एपिसोड आपको पसंद आया, हमारी मेहनत आपको पसंद आई, हमारी टीम की मेहनत आपको पसंद आई है, तो नीचे लाइक वाला बटन जो है आप ही का इंतजार कर रही है। एक बार आप पसंद करके कोई keyboard ले लेते हो, हर तरह का लिंक जो है आपको वीडियो के नीचे देखने को मिलेगा। ऑफिशियल वाला भी मिलेगा, Amazon वाला भी मिलेगा, फ्लिपकार्ट वाला भी मिलेगा। जहां पे सबसे सस्ता मिले वहीं से उठा लेना और उठाने के बाद एक पिक्चर जरूर खींच लेना और हमारे Instagram handle at the rate box official पे जरूर उसे शेयर करना। हम उसको उठा के क्या करेंगे, वोटिंग पे लगाएंगे। इंस्टा पे वोट होगा, यूट्यूब पे वोट होगा। आपके सेटअप को अगर सबसे ज्यादा प्यार मिलता है, सबसे ज्यादा वोट मिलता है, तो आप हमारी तरफ से जीत जाओगे एक फ्री डोमिनोज का वाउचर।